हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने Healthy Breakfast बनाने जा रही हूँ, Besan Toast. तो इसे बनाने के लिए देखिए कि हम किस तरह से बनाते हैं। इसके लिए मैंने बेसन लिया है एक कप। थोड़ा सा हम इसमें हींग पाउडर डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, सूखा धनिया, अजवाइन, कोई भी मसाला अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका घोल तैयार करेंगे। ना तो ये घोल हमें ज़्यादा पतला तैयार करना है और ना ही ज़्यादा थिक घोल तैयार करेंगे। कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। अच्छे से इस घोल को हम तैयार कर लेंगे। अभी थोड़ा मेरे को ये गाढ़ा रख रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालूँगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी, इसे फेंट लूँगी। इसके बाद हम इसमें कटी हुई वेजिटेबल डालेंगे। कोई भी वेजिटेबल अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, जो भी आपके पास हो। मैंने ये थोड़ा सा हरा धनिया, टमाटर, शिमला मिर्च और गाजर कद्दूकस करके लिए है, इन सबको डाल देंगे। जो भी आपको वेजिटेबल डालनी है उसके हिसाब से डाल लेंगे। अच्छे से इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब ये घोल हमारा तैयार हो गया है। अब ये मैंने सब अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इसे मैं पाँच मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। पाँच मिनट हो गई हैं। अब हम तवे को गर्म होने के लिए रख देंगे। ब्रेड लेंगे, ब्रेड के ऊपर अच्छे से चारों तरफ इस घोल को लगा देंगे एक साइड। अब ये मैंने एक साइड सारे घोल को लगा दिया है। अब हम इसे तवे पे रखेंगे। थोड़ी सी चिकनाई लगा लेंगे, घी या ऑलिव ऑयल कुछ भी लगा लेंगे। अब इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा बैटर फैलाएँगे, चारों तरफ अच्छे से लगा देंगे इसके। मीडियम लो फ्लेम से इसे हमें सेकना है, ज़्यादा हाई फ्लेम से नहीं सेकेंगे। अब ये मैंने बेसन वाले घोल से अच्छे से कवर कर दिया है। थोड़ा सा घी मैंने ऊपर भी लगाया है। अब मैं इसे पलट दूंगी।
सभी Besan Toast हमें इसी तरह से बनाने हैं। इसे मैं एक साइड कर दूँगी। अब दूसरे ब्रेड पर भी इसी तरह से लगा लेंगे। इसके ऊपर भी इसी तरह से लगा देंगे और इन्हें इसी तरह से अलट पलट करते हुए दोनों साइड से सेक लेंगे। इन्हें हम सॉस, चटनी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। अब ये एक साइड से क्रिस्पी हो गया है, दूसरी साइड से थोड़ा सा और सेक लेंगे। इसको भी पलट देंगे। इस पर भी थोड़ा सा घी लगा लेंगे। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे जो हमने पहले डाला था और इसे हम सर्व करेंगे। इसी तरह से हम सभी Besan Toast तैयार कर लेंगे। इसे मैं चार पीसों में कट करूँगी और सॉस के साथ सर्व करूँगी। आप चाहें तो हरे धनिए की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब ये हमारा Besan Toast बनकर तैयार हो गया है। Thank you.